दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं तीन सबसे बड़े वत ताकत्वर सिकारी जानुरों की यानि की पोलर वियर, साइविरियन टाइगर और बार्वरी लाइन की क्योंकि ये तीनों सिकारी साइज में बड़े होने के साथ ही बहुती कुखार भी होते हैं लेकिन आकिर पोलर वियर, साइविरियन टाइगर और बार्वरी लाइन में से सबसे ज़्यादा सक्तिसाली कौन है आज की इस वीडियो में हम इन तीनों से जुड़ी कापी सारी जानकारियां जानेंगे और अंत में ये भी पता करेंगे कि ताकत के मामले में नमबर एक, नमबर दो और नमबर तीन पर कौन आता है जानने के लिए वीडियो को आकरी तक जरूर देखना तो चलिए बिना टाइम बरबात किये सुरू करते हैं आज किस वीडियो को सबसे पहले बात करते हैं बार्वरी लाइन की दोस्तो बार्वरी लाइन एशे शेर हुआ करते थे जो कि आज के सेरों से भी बड़े थे और ये मुक्के रूप से मिस्र से लेकर एटलस के परोटों तक पाई जाते थे जो कि इनका राज करने का लंबा चोड़ा सेत्र था हालां कि आज के समय में बारबरी लाइन मौजूद नहीं है इनके अंटिंग के चलते ये पूरी तरह विलुप्त हो चुके हैं और थोड़ी बहुत संक्या इनकी चिडियागरों के अंदर बच्ची है लेकिन चिडियागरों के बारबरी लाइन पहले जैसे बारबरी लाइन जैसे तो बिल्कुल भी नहीं है और इनका साइज भी असली बारबरी लाइन से कापी चोटा है क्योंकि ये बारबरी लाइन की हाईब्रिड नसले हैं और इनके संक्या दुनिया बर के चिडियागरों के अंदर लगबक 70 के आसपास है दोस्तों जो पहले के बारबरी लाइन थे वो कापी बड़े आकार के हुआ करते थे जिनका वज़न 300 किलोग्राम के आसपास होता था और उनकी लंबाई 3 मिटर वह उचाई 1.2 मिटर होती थी बारबरी लाइन का सिर्वी आज के सेरों के मुकाबले कापी बड़ा हुआ करता था और चेरे पर बालों का एयाल भी बेदी घना होने के साथ थी पेट के निचले इससे होते हुए फिचले पेरो तक जाता था और इसी कारण बारबरी लाइन कापी रोबदार लगते थे अगर बात करें बारबरी लाइन की दोड़ने के रफ्तारव बाईट पोर्स की तो इनकी गत्ती ऐसी किलोमेटर परती गंटे की होती थी और इनका बाईट फोर्स 1000 PSI के आसपास होता था जो की सेरों की सभी परजातियों में सबसे ज़्यादा था तो चलिए अब बात करते हैं साइबिरियन टाइगर की दोस्तों साइबिरियन टाइगर दुनिया की सबसे बड़ी और भारी बिल्ली की परजाती है जो की मुक्यरुप से उतर कोरिया चीन पूरी मंगोलिया में पाए जाते हैं साइबिरियन बाग ठंडी अलाकों में रहते हैं इसकी वज़े से इनकी खाल मोटी होती है वह इनके फर भी कापी बड़े होते हैं जिस कारण इनका ठंड से कापी अद तक बचाओ रहता है आम तोर पर साइबिरियन टाइगर अकेला ही रहता है लेकिन कभी का बार ये गुरुप के अंदर दिखाई पड़ते हैं लेकिन एसा बहुत कमी देखने को मिलता है और जाधातर साइबिरियन टाइगर अकेले ही रहते हैं अगर बात की जाए साइबिरियन टाइगर के सरीर की बनावट की तो इनका आकार बहुत ही बड़ा होता है जाए इनका वजन 300 किलोग्राम से भी अधिक होता है और लंबाई की बात करें तो साइबिरियन टाइगर 3 मिटर से 3.3 मिटर तक लंबे होते हैं जिस कारणी ये कापी लंबे दिखाई पड़ते हैं उचाए के मामले में साइबिरियन टाइगर 1.1 मिटर तक उचे होते हैं और बात की जाए इनकी दोडने की रफतार वा बाइट फोर्स की तो साइबिरियन टाइगर लगबग 65 किलोमेटर परती गंटे की रफतार से दोड़ लेते हैं वह इनका बाइट फोर्स 950 PSI होता है तो दोस्तो बार्विरि लाइन और साइबिरियन टाइगर के बारे में जानने के बारे में अब हम जानेंगे पोलर बियर के बारे में पोलर बियर दुनिया का सबसे बड़ा मांसभक्सी प्राणी है जो की दिखने में सपेद रंका होता है और जिस कारणे बेदी सुंदर लगते हैं लेकिन ये सुबाव से बेदी आकरमक होते हैं क्योंकि ये सामने आने वाली हर जानोर को अपना सिकार समझते हैं यहां तक की पोलर बियर इंसानों की जान लेने से भी पीछे नहीं अड़ते हैं दोस्तों ये भालू आर्क्टिक मादीब जैसी कटिन जलवायो वाली जगह में पाई जाते हैं जहां का तापमान हमेशा माइनस में ही रहता है और चारो तरफ हमेशा बर पी बर फेली होती है लेकिन फिर भी ये इतनी कटिन प्रिस्तितियां होने के बाउजूद भी अपने आपको असनी से यहां पर जीवित रख लेते हैं क्योंकि ठंड से बचने के लिए इनके सरीर पर तीन इंच मोटी चरवी की परत होती है वो साती घने और लंबे बाल भी होते हैं और पोलर वियर कापी लंबे समय तक हाइबरनेट की यह वैस्ता में चले जाते हैं जिस कारणी इनको हाइबरनेट करते समय कुछ भी खाने की जरुत नहीं पड़ती है और इसी कारणी ये ऐसे ये अपने आपको कही महिनों तक जिन्दा रख लेते हैं दोस्तो पोलर वियर कापी बड़े वब भारी होते हैं जहां इनका वजन 600 से 700 किलो तक होता है साथ ही ये दोपन चार मिटर उचे वह तीन मिटर तक लंबे होते हैं और इनकी दोड़ने की गती 40 किलो मिटर परती गंटे की होती है साथ ही बात करें इनके बाइट फोर्स की तो इनका बाइट फोर्स 1200 PSI होता है तो यहां पर हमने बार्बरी लाइन साइबिरें टाइगर वह पोलर वियर से जुड़ी कापी सारी जानकारियां ली और इन सभी जानकारियों के आदार पर पोलर वियर सबसे बड़े वा ताकतवर होते हैं और इनका बाइट फोर्स भी कापी जादा होता है इसलिए यह बार्बरी लाइन और साइबिरें टाइगर के मुकाबले जादा कतनाक है और दूसरे नमबर पर साइबिरें टाइगर का नाम आता है क्योंकि ये बार्वरी लाइन के मुकाबले ज़्यादा बड़ेव सक्तिसाली होते हैं और इनका वजन भी बार्वरी लाइन से ज़्यादा होता है दोस्तो बार्वरी लाइन का नाम साइविरेन टाइगर के बाद आता है बार्वरी लाइन को अमने साइविरेन टाइगर के बाद इसलिए रखा है क्योंकि इनका वजन साइविरेन टाइगर के मुकाबले थोड़ा कम होता है और इसी कारण अमने बार्वरी लाइन को तीसरे नमर पर रखा है तो दोस्तों आयोप आप सभी को ये वीडियो जरूर पसंद आयोगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आईए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए तो इसी के साथ आज की इस वीडियो को यही कतम करते हैं और अगले वीडियो में मिलेंगे एक नई टोपिक के साथ तब तक के लिए बाई